हेलो बच्चा party, welcome back to the yet another session. और आज की क्लास में हम लोग जो चैप्टर स्टार्ट करने वाले हैं उसका नाम है, क्या नाम है, क्या नाम है बताओ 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 क्या नाम है? Bills of exchange. Bills of exchange एक चैप्टर का नाम, ठीक है। अब ये चैप्टर का पहले मैं तुमको ओवरव्यू देता हूं। What do you mean by bills, होता क्या है बिल्स ऑफ एक्सचेंज, ठीक है। मे बी अगर तुम लोग कॉमर्स स्ट्रीम के बच्चे हो, तुम लोगों को ऑलरेडी पता है बिल्स ऑफ एक्सचेंज का मीनिंग क्या होता है। Even you know about 70% of our syllabus content. Syllabus के अंदर का 70 से 80% कंटेंट तुम लोगों को ऑलरेडी पता होगा अगर तुम कॉमर्स बैकग्राउंड के बच्चे हो तो। अगर ये चैप्टर तुम उस बेसिस पे पढ़ रहे हो तो मैं तुम्हारे कॉन्सेप्ट से ब्रश अप कर रहा हूँ। बाकी अगर तुम एक ऐसे बच्चे हो जो किसी साइंस स्ट्रीम के हो या तुमको पता ही नहीं है बिल्स ऑफ एक्सचेंज, नाम ही पहली बार सुन रहे हो, तब फिर तुमको ज्यादा इंटरेस्टिंग लगेगा मेरी बात सुनने में। बाकी लोग तो बोलेंगे अरे ये सब तो पता है हमको। तो बिल्स ऑफ एक्सचेंज का मतलब क्या होता है? तो basically this is a bill, as simple as that, this is a bill. तो जब भी क्या होता है, कोई भी क्रेडिट ट्रांजेक्शन होता है, क्या होता है? क्रेडिट। अच्छा तुम सोचोगे भैया बिल तो तब ड्रॉ होता है ना जब सेल या परचेज होती है, तो हाँ, पर ये वो वाला बिल नहीं है, ये कोई सा दूसरा बिल, नाम ये बिल ही है, एक, एक बिल ही है, पर इसका काम कुछ और है। तो देखो ये बिल्स ऑफ एक्सचेंज के अंदर बेसिकली दो चीजें होती है, बिल्स रिसीवेबल और बिल्स पेएबल। तो देखो नाम में ही आंसर है, बिल्स रिसीवेबल का मतलब कुछ तो भी अमाउंट रिसीव होगा और बिल्स पेएबल का मतलब कुछ तो भी अमाउंट पे होगा, ठीक है। तो दो टर्मिनोलॉजी इसके अंदर यूज होती है चैप्टर के अंदर। अब ये होता क्या है, देखो जब कोई क्रेडिट ट्रांजेक्शन होता है हमारे बिजनेस के अंदर, तो एक तो भरोसे का रिश्ता होता है, भरोसे वाली बात होती है। तुम्हारे किराने वाले भैया घर के पास वाले, वो क्या करते हैं, मम्मी बोलती है एक पैकेट आटा दे दो 5 किलो वाला, एक, अ, 5 लीटर का तेल का डब्बा दे दो, एक कुछ स्नैक्स ले लिया अपन, कभी स्कूल से वापस आते आते कभी भी भैया एक लेस का पैकेट लेके जा रहे हैं, कुरकुरे का पैकेट लेके जा रहे हैं, लिख लेना, कॉपी में लिख लेना, ठीक है। तो ये कुछ चल रहा होता है और एक भरोसे का रिश्ता है, तो वो अपनी कॉपी में लिख देते हैं कि हाँ भाई मिश्रा जी के लड़के ने इतना लेके गया है, ठीक है, ऐसे करके वो लिख लेते हैं अपनी कॉपी में। मंथ एंड में पापा या मम्मी जाके ट्रांजेक्शन को सेटल कर देते हैं, अमाउंट पेमेंट कर देते हैं, एज सिंपल एज that, ठीक है, यही होता है। बट जब अपन कहीं बड़ा बिजनेस कर रहे हैं, जब हम कोई प्रॉपर बिजनेस में इन्वॉल्व है, तो उस सिचुएशन में भी क्रेडिट ट्रांजेक्शन तो हर जगह होते हैं, ये चीज तुम मानोगे, मानोगे कि नहीं मानोगे? क्रेडिट ट्रांजेक्शन बेटा बड़े से बड़ा बिजनेस क्यों ना हो, credit transaction is every everywhere. Even after becoming you as a professional, अगर तुम प्रैक्टिसिंग में जा रहे हो, एक एक दो दो साल तक तुमको अमाउंट क्रेडिट पे करेंगे, पता है तुमको क्रेडिट ट्रांजेक्शन होगा तुम्हारा। एक ही पार्टी से हो सकता है तुम एक एक दो दो साल पेमेंट ना लो, 2 साल में एक बार 5 लाख ले रहे हो, 2 साल में एक बार 10 लाख ले रहे हो। ऐसा होता है कि पार्टीज एक एक दो दो साल में एक बार पेमेंट करती है, जेन्युइनली होता है। तो क्रेडिट में चलता है ये सब। तो अब उस सिचुएशन में जब अपन कोई बिजनेस कर रहे हैं और हम क्रेडिट ट्रांजेक्शन से इन्वॉल्व कर रहे हैं, तो क्या, अब देखो ये चीज तो अपन ब्लाइंड फोल्डेड भरोसा कर रहे हैं, ठीक है, जो भी सारी चीजें, बट एक सिक्योरिटी होनी चाहिए कि नहीं होनी चाहिए?
बताओ। एक काइंड ऑफ कुछ सिक्योरिटी बाई चांस मतलब भाग ही गया, मान लो नहीं दिया पैसा तो क्या ही कर लोगे, बाई चांस अगर वो नहीं दिया पैसा तो क्या कर लोगे। तो तुम्हारे पास एक वैलिड ग्राउंड होना चाहिए, एक वैलिड ग्राउंड होना चाहिए जिस बेसिस पे आप उसके अगेंस्ट पे कोर्ट केस कर सको। इसके अलावा कुछ नहीं कर सकते। मूवी नहीं चल रही जो गुंडे भेजवाओगे, जा तो भाई वसूली करके आना, जा जा भाई वसूली करके आ, ऐसे मतलब बैठ गए हो चेयर में ऑर्डर दे रहे हो, जा उससे वसूली कर, उससे वसूली, मूवी नहीं चल रही है। रियल लाइफ में we can not do that, illegal हो जाएगा ना अगर हम ऐसे वसूली करने गुंडे भेजेंगे, बाउंसर भेजेंगे, इलीगल हो जाएगा। लीगल तरीके से कैसे अप्रोच कर सकते हैं कि हमारे पास कोई डॉक्यूमेंट हो और वो डॉक्यूमेंट शो कर रहा हो, क्या शो कर रहा हो कि भाई कुछ पैसा ड्यू है, कुछ अमाउंट ड्यू है, और वो amount receivable oblique payable as the case में भी, ठीक है। तो उस सिचुएशन में एक बिल ड्रॉ किया जाता है जिसको हम बोलते हैं बिल्स ऑफ एक्सचेंज। तुम लोग बोलोगे भैया बिल्स ऑफ एक्सचेंज तो आदमी ड्रॉ करेगा ना, कि कोई स्टैम्प पेपर, स्टैम्प पेपर में ड्रॉ होता है कि स्टैम्प पेपर लाओ पचास रुपए वाला, सौ रुपए वाला, उसमें बनाओ बिल्स ऑफ एक्सचेंज, इतना रुपए देगा तू मेरे को इतने महीने बाद। नहीं, एक नॉर्मल कागज का टुकड़ा ही होता है, फॉर्म का नाम लिखा रहता है, एक फॉर्मेट होता है बिल, बिल का, एक नॉर्मल बेसिक फॉर्मेट जैसे होता है ना अपना चेक वेक का ये सब, वैसे एक बेसिक फॉर्मेट होता है बिल का। तो तुम लोग बोलोगे भैया तो रिलायबिलिटी, अच्छा बताओ भैया आप बोल दिए कि पेमेंट की रिलायबिलिटी बिल से आएगी, बिल की रिलायबिलिटी किससे आएगी बताओ? तुम्हारे मन में क्वेश्चन उठना चाहिए कि नहीं उठना चाहिए कि ठीक है पेमेंट की रिलायबिलिटी बिल से आएगी, बिल की रिलायबिलिटी किससे आएगी? कोई भी आदमी रास्ता चलते बिल्स ऑफ एक्सचेंज ड्रॉ कर दिया तो, तो बेटा हर वो बिल जो ड्रॉ होता है, जैसे मैं तुम्हारे ऊपर बिल ड्रॉ कर रहा हूं, देखो ये सेलर है, ये सेलर है, ये बायर है, तो जब सेलर बायर के ऊपर बिल ड्रॉ कर रहा है, जब सेलर बायर के ऊपर <clears throat> सॉरी बिल ड्रॉ कर रहा है, बिल ड्रॉ, ठीक है, तो बायर उस पर प्रॉपर साइन करेगा, सिग्नेचर। और बिल में क्या लिखा है पता है? बिल में लिखा है I promise to pay the bearer, मतलब जिसके पास ये बिल है मैं उसको प्रॉमिस कर रहा हूं कि I will pay this person dash dash amount on dash dash date, तो मैं इस तारीख को इसको इतना रुपए पे करूंगा, या after three month, after two month, after six month as the case में भी। और फिर वो साइन करने के बाद बिल को वापस कर देता है, बिल रिटर्न, ठीक है। तो अब बताओ सेलर को अमाउंट मिलेगा? फटाफट से बताओ, सेलर को पैसा मिलेगा बायर से? हाँ, तो जब सेलर अपनी बुक्स में क्या दिखाएगा, सेलर अपनी बुक्स में दिखाएगा कि मेरे पास बिल्स रिसीवेबल रखा हुआ है।
सेलर अपनी बुक में क्या दिखाएगा कि मेरे पास बिल्स रिसीवेबल रखा हुआ है क्योंकि उसको पैसा मिलने का है, और बायर अपनी बुक में उसी सेम बिल को, सेम टू सेम बिल को दिखाएगा बिल्स पेबल, क्योंकि इसके पास जो बिल रखा है उसको पे करने का है, इसको मिलने का है, उसको देने का है, इसको पैसा मिलेगा वो पैसा देने वाला है। तो सेम बिल, बिल एक ही है, ये देखो बिल एक ही है, पर ये अपनी बुक में उसको बिल्स रिसीवेबल लिखेगा क्योंकि उसको पैसा मिलने वाला है। सेम बिल इसको पे करना है तो ये अपनी बुक्स में बिल्स पेबल लिख के रखेगा। आ रही बात समझ में? और ये वो बिल है। हाँ, तो फिर से वापस आते हैं उसी क्वेश्चन में कि भैया पेमेंट की रिलायबिलिटी बिल से आ रही है, पर बिल की रिलायबिलिटी किससे आ रही है? तो बेटा नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट्स एक्ट इंडिया में एप्लीकेबल है। इंडिया का एक लॉ है नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट्स एक्ट, वो बोलता है कि तीन चीज, तीन चीज नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट है। नेगोशिएबल मतलब क्या होता है? ट्रांसफरेबल। अब मैं बहुत डिटेल में नहीं जाऊंगा, तुम्हारे लॉ वाले टीचर डील करेंगे इससे। नेगोशिएबल का मतलब होता है ट्रांसफरेबल, मतलब जो चीज ट्रांसफर करने लायक है। नेगोशिएबल मतलब बार्गेनिंग भी होता है, नेगोशिएट करना, और उसका दूसरा मीनिंग होता है ट्रांसफरेबल, अपन चीज को ट्रांसफर कर सकते हैं, जो चीज नेगोशिएबल है वो चीज ट्रांसफरेबल है, ठीक है। तो तीन चीज को नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट माना गया है लॉ के द्वारा। पहला है बिल्स ऑफ एक्सचेंज, यानी कि बिल्स रिसीवेबल बिल्स पेबल, पहला है बिल्स ऑफ एक्सचेंज। दूसरा है चेक, चेक होता है ना, चेक, चेक होता है ना बेटा, हाँ चेक। और तीसरा है प्रोमिसरी नोट। प्रोमिसरी नोट कहां पढ़ने वाले? यहीं पढ़ने वाले, इसी चैप्टर में प्रोमिसरी नोट भी देखेंगे। तो bills of exchange, promissory note और चेक, तीन चीज को लॉ खुद ही बोल दी नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट है, जाओ जाओ यूज करो, नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट है। तो अब मेरे को बताओ, पेमेंट की रिलायबिलिटी, इस बंदे को पैसा मिलेगा उसकी रिलायबिलिटी बिल को देखने से आई, और बिल की रिलायबिलिटी लॉ ने दे दी, लॉ बोली कि बिल्स ऑफ एक्सचेंज चलाओ कोई दिक्कत नहीं है। आई बात समझ में? ठीक है। पर ऐसा क्यों हुआ, ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि बेटा बिल ऑफ एक्सचेंज तो बेटा मॉडर्न नाम है इसका, मॉडर्न नाम, मॉडर्न नाम क्या है इसका? बिल्स ऑफ एक्सचेंज। अरे बाप रे भारी, इसको पुराने जमाने में क्या बोला जाता था पता है? पुराने जमाने में राजा महाराजा के जमाने से चल रहा है ये, राजा महाराजाओं के जमाने से ये चलता आ रहा है कॉन्सेप्ट। पुराने जमाने में इसको बोला जाता था हुंडीज। क्या बोलते थे इसको? हुंडीज बोलते थे, H U N D I S, hundis बोला जाता था राजा महाराजाओं के जमाने में। क्या होता था हुंडी? ये इसका कॉन्सेप्ट, हुंडी सुनना, इसका कॉन्सेप्ट क्या होता था?
कि राजा जो है वो जो फार्मर्स होते थे ना, फार्मर्स, अब देखो राजाओं की सेना होती थी, पता ना तुमको, दस हजार, बीस हजार, पचास हजार लोग सेना में होते थे ना। तो सेना जो है वो इक्विप की जाती थी महल में, महल में इक्विप्ड रहती थी सेना, मोस्ट ऑफ द सेना एट अ टाइम महल के अंदर इक्विप्ड रहती थी। तो अब सेना क्योंकि राजा की है तो राजा का फर्ज बनता है कि वो उनका पालन पोषण करे, उनको खाना वाना खिलाए, अच्छा खाना खिलाए, हेल्दी, ताकि सेना मजबूत रहे। आदमी रखने से कुछ नहीं होता, इधर दस बंदे हट्टे कट्टे पचास हजार आदमी को भून सकते हैं। फर्क क्या है, वो पचास हजार आदमी खाते पीते नहीं थे और दस बंदे फुल खाते पीते थे, तो उनका पालन पोषण भी करना पड़ता था। तो राजा क्या करते थे, बल्क में खरीदते थे फार्मर से सामान, बल्क में खरीदते थे मार्केट से सामान, एकदम मतलब बल्क मतलब लाखों का सामान, करोड़ों का सामान। पर क्या होता था, उनके पास जरूरी नहीं, अब तुम लोग को पता है राजा लोगों के पास पैसा कहाँ से आता था, उन लोग वसूली करवाते थे। राजा लोग अपने स्टेट में जाके, जैसे अभी हम लोग गवर्नमेंट को टैक्स देते हैं, हम लोग गवर्नमेंट को टैक्स देते हैं ना, वैसे राजा लोग टैक्स लेते थे, उसको वसूली करना बोलते थे, टैक्स, ठीक है। उसको क्या बोलते थे यार ऑफिशियल भाषा में मेरे को याद नहीं आ रहा एकदम, यस कर वसूली, यस कर, कर वसूली करते थे राजा लोग, तो उससे उनको इनकम आती थी। तो वो एक रेगुलर इंटरवल में होता था, हमेशा नहीं होता था, रेगुलर इंटरवल में। अब तुम लोग बताओ गवर्नमेंट, गवर्नमेंट को हम लोग क्या देते हैं, एडवांस टैक्स देते हैं। तुमको ये बात नहीं पता होगी, मैं बताता हूँ। गवर्नमेंट बोलती है कि आपका इनकम आने के बाद, इनकम पे टैक्स निकलने के बाद आपको टैक्स पे नहीं करना है, आपको साल भर में कुछ इंस्टॉलमेंट्स में एक्सपेक्ट करना है कि मेरा इस क्वार्टर में इतना इनकम होगा, इस क्वार्टर में आपको तुक्का मारना है, अंदाजा, ट्रेंड, ट्रेंड एनालिसिस करना है आपको, और आपको सोचना है कि मेरी इतनी इनकम हो सकती है, और उस बेसिस पे आपको पहले से टैक्स दे देना है, एडवांस टैक्स। मतलब जो इनकम मेरी अभी तक फाइनल ही नहीं हुई है, इकतीस मार्च को फाइनल होगी, उसका टैक्स मेरे को पहले ही दे देना है, ऐसा गवर्नमेंट बोलती है, वो भी पंद्रह मार्च के भी पहले, ऐसा गवर्नमेंट यूज टू से आजकल। क्यों? क्योंकि गवर्नमेंट को टाइम टू टाइम पैसे की जरूरत पड़ती है, तो गवर्नमेंट को इनकम टैक्स से ही पैसा आता है, तो इसलिए वो ऐसा बोलती है, ठीक है। और जीएसटी तो तुमको पता होगा हर महीने पे होता है, जीएसटी तो every month you need to pay GST, each and every month, ठीक है। तो अब हुंडीज का कॉन्सेप्ट क्या था भाई कि देखो, अब राजा महाराजा के पास हर टाइम ट्रेजरार में पैसा नहीं होता था, इतना पैसा नहीं होता था कि दिन भर पेमेंट करते रहे। तो राजा का जो वो होता था ना अकाउंटेंट, राजा का जो अकाउंटेंट मुनीम जी, मुनीम जी होते थे ना राजा के अकाउंटेंट, वो क्या करते थे, वो इन फार्मर्स को या फिर इन लोगों को जिनसे वो परचेज किए हैं उनको एक कागज में लिख के देते थे कि हम आपको इतना रुपए अदा करते हैं, अदा मतलब हम आपको देंगे इतना रुपए, ठीक है, और उसमें सील लगा देते थे, महल का, महल का सील लगा देते थे।
तो अब वो उनको ये बोल के, और ये बात सबको पता थी, पूरे पूरे राज्य में ये बात सबको पता थी कि हुंडी का कॉन्सेप्ट एग्जिस्ट करता है, ठीक है। तो अब वो जो पर्सन है, जो फार्मर है है ना, वो अब उस हुंडी को जब लेके जाएगा और मार्केट में वो किसी को भी देगा, किसी को भी बोलेगा कि ये जो राजा की हुंडी है, दो भाई मेरे को सामान दो, तो वो जो पर्सन है वो बाउंड है कि वो उस हुंडी के एक्सचेंज में उस फार्मर को सामान दे। तो हुंडी as good as money हो गई उस टाइम पे, बताओ, क्योंकि उसमें राजा की सील लग गई है, तो this is as good as money at that time, ठीक है। <laughs> मतलब ये भरोसे का रिश्ता था कि भाई राजा का सिग्नेचर है, किंग का सिग्नेचर है, राजा का सिग्नेचर है इसमें, तो भाई इसमें हमारी रिलायबिलिटी श्योर शॉट है, श्योर शॉट रिलायबिलिटी, क्योंकि because king ने इस पे साइन कर दिया, ठीक है। तो ये हुंडी का कॉन्सेप्ट था उस टाइम, जो कि आज आपको बिल्स ऑफ एक्सचेंज के नाम से दिख रहा है या प्रोमिसरी नोट के नाम से दिख रहा है। आ रही बात समझ में? ठीक है। राजा को, राजा को सब पता है ना भाई कि हम, हमारे पास पैसा नहीं है ट्रेजरी में, और फार्मर बोल रहा है मेरे को पैसा चाहिए। क्यों चाहिए सर? नेक्स्ट, नेक्स्ट जो सीजन आ रहा है उसके लिए क्रॉप उगाना है, क्रॉप के लिए मेरे को पैसे चाहिए ना सीड्स खरीदने के लिए। तो राजा बोलते थे हाँ भाई ये भी सही बोल रहे हैं, सही तो बोल रहे हैं, पैसे तो चाहिए उसको। तब फिर उसको हुंडी लगा के देते थे, ले भाई जा, ले जा, बिल ले जा, इसको देना जहां से जो खरीदना है। अब बताओ, अब बताओ लास्ट में पैसा किसको देगा राजा? लास्ट में पैसा किसको देगा राजा? जिसके हाथ में हुंडी का पैसा। तो अब जैसे बताओ, जैसे ये हुंडी लेके गया फार्मर सीड वाले के पास और सीड परचेज किया, अब अब हुंडी सीड वाले के पास है, सीड वाला अपने सप्लायर के पास गया और उसको दे दिया हुंडी, वो अपने वाले मालिक को दे दिया, उसको हुंडी दे दिया। लास्ट में जैसे ही एक मंथ, एक स्पेसिफाइड मंथ थी, देखो राजा को पता है ना कि वो कर वसूली कब करेंगे, तो उनको पता है कि इस मंथ के बाद हमारे ट्रेजरी में पैसा आ जाएगा, तो वो दो महीने, चार महीने, छह महीने एक स्पेसिफाइड पीरियड के लिए हुंडी बनाते थे। तो अब जैसे ही तीन महीना खत्म हुआ, जैसे मान लो तीन महीने की हुंडी थी, तो तीन महीने बाद जिसके हाथ में हुंडी होगी वो जाएगा किंग के पास, किंग के पास जाएगा और कैश विड्रॉ करके आ जाएगा, बात खत्म। तो राजा का सिरदर्द नहीं है ये कि हुंडी किसके पास है, वो उसका सिरदर्द है जिसके हाथ में हुंडी है। <clears throat> सिरदर्द उसका है जिसके हाथ में हुंडी, वो जाएगा पैसा लेके आ जाएगा, ठीक है। तो ये कॉन्सेप्ट पुराने जमाने में इंडिया में एग्जिस्ट करता था, ठीक है, और उसी कॉन्सेप्ट को हमने आगे बढ़ाया है, उसी कस्टम और ट्रेडिशन को हमने आगे बढ़ाया और हमने उसको बिल्स ऑफ एक्सचेंज का नाम दे दिया। आ रही बात समझ? ठीक है, बोलो हाँ, बोलो हाँ, बोलो हाँ, हाँ हाँ, बोलो हाँ, बोलो हाँ। ठीक है, तो ये एक ओवरव्यू था चैप्टर का। इस चैप्टर के अंदर बहुत सारी भिन्न भिन्न चीजें हमको पढ़नी है, भिन्न भिन्न चीजें पढ़नी है, ठीक है, ठीक है भैया, भिन्न भिन्न चीजें पढ़ेंगे। ये देखो मैं कुछ चीजें तुम लोगों को दिखाता हूँ जो तुम लोग पढ़ सकते हो।
ठीक है, चलो देखो बिल्स ऑफ एक्सचेंज का मीनिंग अब अपने को पता है, तो कुछ इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक्स कभी ना कभी जरूर काम में आएंगे आपको। अब bill of exchange has the following characteristics, देखो क्या क्या होना चाहिए। पहला ये बताओ, बिल का मतलब ही यही है राइटिंग में होना चाहिए, बोलो हाँ। बिल का मतलब यही है राइटिंग में होना चाहिए भाई, it should be in writing, है ना। राइटिंग में दो तभी बात बनेगी, नहीं तो नहीं बनेगी बात। दूसरा, प्रॉपरली डेटेड होना चाहिए भाई, डेट नहीं लिखोगे तो पता कैसे चलेगा बिल मैच्योर कब हो रहा है। मैच्योरिटी मतलब पैसा मिलने वाला दिन, ठीक है। तो डेट नहीं लिखा रहेगा तो पता कैसे चलेगा कि पैसा कब मिलना है, बोलो सही बात है कि नहीं है, है ना। Yes, it must contain an order to pay a certain sum of money. तो पहली बात तो ये कि बिल्स ऑफ एक्सचेंज और प्रॉमिसरी नोट में यही एक डिफरेंस आएगा, promise to pay, order to pay. तो बे-, तो बेसिकली उस बिल के अंदर लिखा होना चाहिए ना कि भाई पहली बात ये बताओ बिल ड्रॉ कौन करता है, सेलर की बायर, फटाफट से बताओ। बिल बनाएगा कौन, सेलर बनाएगा कि बायर बनाएगा, बोलो। सेलर बनाएगा। देखो मेरे एरो को देखो, मेरे एरो को देखो, सेलर ड्रॉ करेगा बिल बायर के ऊपर। तो सेलर बायर को क्या बोलेगा, सर मैं आपसे विनती करता हूँ, रिक्वेस्ट करता हूँ, आप मेरे को पैसा दोगे क्या, ऐसे बोलेगा कि ऐसे बोलेगा, आप मेरे को दो महीने बाद इतना रुपए दोगे। ऑर्डर देगा कि रिक्वेस्ट करेगा, ऑर्डर देगा रिक्वेस्ट, ऑफ कोर्स ऑर्डर देगा कि भाई मेरा पैसा है, मेरे को दे देना भाई इतने महीने बाद, बात खत्म। तो it must contain an order to pay, order to pay होना चाहिए। और बताओ अमाउंट में लिखा हुआ है टू परसेंट ऑफ सेल्स, ऐसे लिखा हुआ है। अमाउंट कितना उसमें लिखा है, अमाउंट के कॉलम में लिखा है टू परसेंट ऑफ सेल्स। अब आधा कंफ्यूजन यही, सेल्स कौन सी लेनी है, एक महीने की, दो महीने की, चार महीने की, छह महीने की। तो उसमें चलो लिख दिया, मान लो चलो उसमें भी लिख दिया two percent of sales of December, ऐसे लिख दिया two percent of sales of December. तो अब दिसंबर तीन महीने बाद आने वाला है, तो अब दिसंबर की सेल्स तो मेरे को पता ही नहीं है। तो बताओ क्या ये बिल ऑफ एक्सचेंज बन सकता है? नो। क्यों क्यों क्यों? क्योंकि यहां लिखा हुआ है सर्टेन अमाउंट में सर्टेनिटी होनी चाहिए, मतलब अमाउंट प्रॉपर लिखना होना चाहिए। अब देखो यहां पर नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट्स एक्ट में बहुत डिटेल में लिखा हुआ है चीजें, मैं तुम लोगों को उतना डिटेल में नहीं बताने वाला हूं, लेकिन सर्टेन अमाउंट यहाँ होना चाहिए, मतलब दस हजार, बीस हजार, पच्चीस हजार, मतलब एक फिक्स अमाउंट लिख दो तो बहुत अच्छी बात हो जाएगी। और अगर आप फिक्स अमाउंट नहीं लिख पा रहे हो तो अगर आप कुछ ऐसा लिखे हो जो कि जो कि एलिजिबल है टू बी सर्टेन। मतलब आप कोई ऐसा अमाउंट, कोई ऐसा चीज लिख रहे हो जो अभी सर्टेन नहीं है बट सर्टेन होने की ताकत रखता है, सर्टेन होने की ताकत रखता है, तो वो चीज यहाँ पर एक्सेप्टेबल हो जाती है। पर वो चीज मेरा मुद्दा है ही नहीं, कुछ नहीं पता मेरे को, मैं बताया नहीं तुम लोगों को, भूल जाओ, भूल जाओ, मैं तुम लोगों को कुछ नहीं बोला, मैं बस इतना बोला अमाउंट सर्टेन होना चाहिए। तो कुछ भाई अमाउंट लिख देना प्रॉपर, कुछ परसेंट वर्सेंट में मत लिखना, ठीक है। Next, the promise to pay must be unconditional. बताओ अनकंडीशनल होना चाहिए। मेरे को एक बात बताओ, मैं सामान बेचा हूँ तो मेरे को पैसा मिलना चाहिए ना, कि इस पे भी कुछ कंडीशन लगेगी? क्या आप मेरे को पैसा तब देना जब बारिश होगी, या आप मेरे को पैसा तब देना जब मेरी शादी फिक्स हो जाएगी? बताओ ऐसा कुछ होगा भाई? क्यों कंडीशन होगी, क्यों बेचा हूँ पैसा दे, बात खत्म। अनकंडीशनल होना चाहिए, आ, कोई कंडीशन मत चिपका के देना बिल के साथ, ठीक है। दूसरा, the money must be payable to a definite person और is order to the bearer. तो भाई जो पैसा आप दोगे वो एक पर्टिकुलर पर्सन को दोगे, एक डेफिनेट पर्सन होना चाहिए भाई, जिंदा आदमी होना चाहिए जिसका नाम लिखा है बिल में, ठीक है। और या फिर बियरर को, बियरर मतलब जिसके हाथ में होता है, बियरर मतलब जिसके हाथ में बिल होता है उसको, ठीक है। The draft must be accepted for payment by party to whom the order is made. तो जिसको आप ऑर्डर कर रहे हो, जैसे मान लो मैं अपने सेलर को ऑर्डर किया, बायर को ऑर्डर किया, बायर मेरा एक्स है, सेलर वाई है, तो मैंने एक्स को ऑर्डर किया होगा पेमेंट के लिए, बोलो हाँ। तो जो बिल जाएगा बिल, उसमें सिग्नेचर एक्स का ही एक्सेप्टेबल है, मतलब आप जिसके ऊपर बिल ड्रॉ कर रहे हो उसी के पास ताकत है बिल को एक्सेप्ट करने की। आ रही बात समझ में? To the person to whom you are drawing the bill, only that person has the power to accept that bill. आ रही बात समझ में? तो वही पर्सन बस बिल को क्या कर सकता है, एक्सेप्ट कर सकता है। Next, it should be properly stamp, stamping, stamping proper होनी चाहिए भैया, स्टैम्प लगा होना चाहिए उसमें, रिलायबिलिटी है। बताओ राजा का स्टैम्प लगता था हुंडी में? हुंडी में राजा का स्टैम्प लगता था, स्टैम्प से ही तो रिलायबिलिटी है, बिना स्टैम्प के क्या रिलायबिलिटी है। तो it should be properly stamp. और payment must be in legal currency of the country. और जो पेमेंट वगैरह होगी वो उस कंट्री के लीगल करेंसी में होनी चाहिए, जैसे कि हमारे इंडिया में रुपीज में होती है, ठीक है। तो जो इंडियन करेंसी है वही यूज होगी यहाँ पर, फॉरेन करेंसी में आप डॉलर वॉलर में नहीं दे सकते पेमेंट। आ रही बात समझ में? ठीक है, हाँ ठीक। अब देखो।
अब देखो कौन सी कौन सी पार्टी इन्वॉल्व रहती है बिल्स ऑफ एक्सचेंज के माया जाल में, बिल्स ऑफ एक्सचेंज के चक्र में। मैं बिल्स ऑफ एक्सचेंज की बात कर रहा हूँ ना, मैं प्रोमिसरी नोट की बात नहीं कर रहा हूँ अभी। तो बिल्स ऑफ एक्सचेंज के अंदर कौन सी कौन सी पार्टी इन्वॉल्व है, तो एक तो हमारा होता है सेलर, एक होता है हमारा बायर, ठीक है। तो जो सेलर होता है इसको हम लोग बोलते हैं ड्रॉवर। क्या बोलते हैं? Drawer. Why drawer? Because he is the person who is going to draw the bill, right? He is the person who is going to draw the bill. So that's why seller is known as drawer of bill, drawer of bill. And the person to whom the bill is drawn, the person to whom the bill is drawn is known as drawee of bill, drawee of bill. Okay, so one person is the drawer of the bill, seller, and the buyer is going to be the drawee of the bill, drawee or drawer. ठीक है, so after some time the buyer is going to pay the amount, right? ठीक है, तो the to, to the person to whom the amount is paid after certain period of time, उसको अपन बोलते हैं पेई। क्या बोलते हैं? पेई। तो यहाँ मैं लिख देता हूं the person who is going to receive the ultimate amount of bill is payee. अब मेरे को एक बात बता, पेई कोई भी हो सकता है, ये पेई ड्रॉअर खुद हो सकता है? बताओ, ड्रॉअर को खुद को पैसा मिल सकता है? बोलो बच्चों। हाँ, इसको खुद को पैसा मिल सकता है, तो ये भाई ये ड्रॉअर खुद भी पेई हो सकता है, ये ड्रॉअर खुद भी पेई हो सकता है, या फिर हो सकता है ड्रॉअर किसी अपने भाई दोस्त भाई बहन किसी को दे दिया हो बिल, किसी को भी दे दिया हो। अब वो कब देगा कैसे देगा वो मैं अभी बात ही नहीं कर रहा हूँ, दे सकता है वो बिल। तुम लोग सोचोगे भैया बिल किसी और को दे सकता है, हाँ भाई दे सकता है, क्यों नहीं दे सकता, पर किस कंडीशन में देगा वो अभी बात करना बचा है हमारा, अभी जस्ट चैप्टर स्टार्ट ही हुआ है, ठीक है। किस कंडीशन में वो बिल किसी और को देगा वो बात है। मुद्दा ये है कि जिस बंदे को बिल का पैसा मिलेगा, अब वो कोई भी बंदा हो, ठीक है, वो ड्रॉर खुद भी हो सकता है, हो सकता है ये खुद अपने पास बिल को रखा हो या किसी और को दे दिया हो। जिस भी पर्सन को बिल का पैसा मिलेगा उसको अपन पेई बोलते हैं। क्या बोलते हैं? पेई। ठीक है, क्लियर है? Are we clear with this? Payee, yes, ठीक है।
ठीक है ठीक है ठीक है, हाँ हाँ हाँ। तो देखो, the party which make the order is known as drawer, जो ऑर्डर कर रहा है वो ड्रॉअर है। द पार्टी जो एक्सेप्ट करेगा वो एक्सेप्टर है, एक्सेप्टर मतलब ड्रॉई, ड्रॉई को एक्सेप्टर भी बोल सकते हैं, ठीक है। और the party to whom the amount has to be paid is known as payee, और जिसको अमाउंट पे करेंगे लास्ट में वो हमारा पेई है, ठीक है। The drawer and the payee can be same, हो सकता है ड्रॉअर और पेई सेम हो, ठीक है, ओके। अगर आप कोई फॉरेन बिल ड्रॉ कर रहे हो, फॉरेन ऑपरेशंस के लिए बिल ड्रॉ कर रहे हो, तो आप उसको फॉरेन बिल ऑफ एक्सचेंज बोल सकते हो, ठीक है, फॉरेन बिल ऑफ एक्सचेंज बोल सकते हो। ये देखो फॉरेन बिल ऑफ एक्सचेंज का स्पेसिमेन आपको सामने दिया हुआ है, ठीक है। न्यू दिल्ली से आप यूके को ड्रॉ कर रहे हो बिल।